नमस्कार मैं डॉक्टर एजीद भारती है आज फिर आपके लिए इंदी विसेय के अंतरगत हम पत्र का उदाहार नंबर 13 लेका रहे हैं ठीक है तो ये आज आज आपके लिए अनुपचारिक पत्र है जिसमें समय के महत्व पर पत्र लिखा गया तो सबसे पहले हम प्रसन सब्दों में एक पत्र लिखना है ठीक तो सबसे पहले का करोगे प्रसन को पहले ठीक से पढ़ लो और इसमें से तीन बाते निकाल लो कौन कौन सी एक तो पत्र कौन लिख रहा आप कौन मौन कुमार या मीना कुमारी लड़का हो तो मौन कुमार लड़की हो तो मीना कुमा ऊत्तर आता यानि समय का महत तो यह 40 चीजे हो गई एक तो यह पत्र कौन लिख रहा है आप किसको छोटे भाई को और विशह क्या समय का महत बस यह 30 चीजह आप ने निकाल ली तो आतो mend में क्या करोगे पत्र आसानी से एक मिनट में लिख लोगे, एक मिनट में लिखने में जो समय लगेगा, बाकी आपको कठना ही बिल्कोल नहीं जाएगी, अब हम लिखना शुरू करते हैं, उत्तर, तो उत्तर हमने ऐसे एटिंग डाल, या फिलिख दिया, समय का महत बताते हुए छोटे भाई को पत अब उत्तर में ऐसे लिख दो, या फिर सिर्फ पत्र लिखन लिख सकते हो, या फिर उसके जगह पर लिख सकते हैं, छोटे भाई को पत्र, या फिर ऐसे लिख सकते हैं, समय के महत पर पत्र, या ऐसे चार बिसे मैंने बताए कोई भी उत्तर लिख सकते हो, अब उत्तर नीचे हम लिखेंगे दिनांग, दिनांग लिए 16, 10, 2000, और दो X में बना दिए, कि अगर हम नोट्बॉूक में जब पत्र लिखते हैं, किसी परीच्छा में लिखते हैं तो हम EOS फ्र्ट जाता है, लिखते हैं नम फ्रस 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 फ्रसे शिती हैं, जाते हैं का अर्थ होता है प्रेम इसके पश्चाद फिर हम लिखेंगे इसमें अब मेन पत्र तो मेन पत्र में सबसे पहले लिखेंगे कि मैं आपर कुसल हूँ आसा करता हूँ कि तुम भी स्वस्त और खुस होगे ठीक अर्थ होगे अर्थ होगे अब उसके बाद फिर मुखसमाचा लिखेंगे मुझे यह जानकर दुख हुआ कि तुम अपना बाव समय वीडियो गेम खेलने में बिता रहे हो वीडियो गेम खेलना कभी कभी ठीक है लेकिन ध्यान रखना जरूरी है कि तुम्हारा कीमती समय पढ़ाई खेल कूल और नए कोसलों कोसल सीखने में ब्यतीत हो समय बहुत महत्पूर और एक बार चला गया तो वापस नहीं आता अगर तुम अपने समय का सही उपयोग करोगे तो भवेस में इसका लाप तुमें मिलेगा पढ़ाई के साथ साथ अपने सारी इरिक और मांसिक विकास पर ध्यान देना भी जरूरी है उम्मीद है कि तुम इस बात को समझोगे और समय का सही उपयोग करोगे यह हो गया तुमारा पत्र और अंत में हम लिख देंगे क्या तुमारा भाई मोवन कुमार ठीक अगर लड़की है तो फर यहाँ पर लिख देंगे तुमारी बैन और यहाँ पर अपना नाम लिख देंगे तो इस तरह से यह हो गया समय के महत पर छोटे भाई को पत्र इसी तरह से आप छोटे भाई को बड़े भाई को छोटी बहन को बतीजे को किसी को भी या मित्र को लिख सकते हो यानी समय के महत पर अब पत लिखते समय कौन-कौन ध्यान रखें एक तो यह ध्यान रखना कि जो format इसका ऐसा जो यह sequence में लिखते हैं यह हमेसा ध्यान रखना इसी तरह लिखना दूसरा क्या करना है कि आप जब भी पत लिखें उसमें हमेसा ऐसे सब्दों या वाक्यों को प्रियोग करें जो आप सुद और सही लिख पाते हो जो आपको difficult या कठें लगते हैं उनका प्रियोग बिल्कुल न करें जहां रखना क्यूंकि असुद लिखने पर नंबर कट जाते हैं यह हो गया और जो अंतिम जब भी आप लिखेंगे पत्र फारमेट उसका पत्र का सही लिखें कभी गड़बल बिल्कुल न करें और सरलवासा का प्रियोग करें अगर इस तरह से आप साफ स्वच्च और सुद सुन्दर राइटिंग में अगर पत्र लिखते हैं मैंने तो यह हो गया पत्र समाथ मैंने इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और जो बारा उधारन एवं अन उधारन हैं पत्र से समन्दे उनकी भी लिंक दिये दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाईए वहां किलिक करिए और अलग-अलग विस्वेंग पर पत्र को आप सुनें, देखें, समझें तो पिर अगर किसी पिरकार का डाउट हो, तो कमेंट करके हमें बताएं तो पिर आज के लिए इतना ही अब हम फिर मिलेगे किसी ने विस्वेंग साथ तब तक के लिए धन्वाद